हेलो एवरीवन, मैं हूं संजना और आज मैं लेके आई फिर से एक नई रेसिपी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो आज हम बनाएंगे मशरूम की सब्ज़ी, बहुत ही चटपटी और बहुत ही यमी और बहुत ही यूनिक तरीके से। तो सबसे पहले हमने मशरूम लिया है, इसको धो करके हमने साफ कर लिया है। इधर हमने मटर लिया है, मटर को हमने छील करके रख लिया है। इधर हमने कटे हुए टमाटर लिया है, हमने टमाटर को बारीक काटा है, आप लोग देख सकते हैं। हमने प्याज लिया है, अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है, हमने थोड़े से मसाले लिए हैं, हमने थोड़े से खड़े मसाले लिए हैं, हमने थोड़ी सी कटी हुई मिर्च लिया है, हमने ये रेडीमेड मसाला लिया है, आप लोग देख सकते हैं। हमने इधर धनिया पत्ता को भी काट के रख लिया है। तो हमने सारी सामग्री को इकट्ठा रख लिया है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे कि हम पानी गर्म करेंगे, उसमें हम क्या करेंगे कि जो मशरूम है उसको उबलने के लिए उसमें रख देंगे, मेरा मतलब है कि डाल देंगे। तो हमने इसमें डाल दिया है, देख सकते हैं। अब इसको उबलने के लिए छोड़ देंगे, दो से तीन मिनट इसको उबलने देंगे ताकि जो मशरूम है थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। तो मशरूम थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया है, तो अब क्या करेंगे कि इसको निकाल लेंगे। तो अब क्या करेंगे फ्रेंड्स कि अब उसी कढ़ाई में हम सरसों तेल ऐड करेंगे, जीरा ऐड करेंगे, खड़े मसाले ऐड करेंगे, तेज़पत्ता ऐड करेंगे, कटा हुआ मिर्च ऐड करेंगे, बारीक कटी हुई प्याज ऐड करेंगे और सबको चला के दो मिनट अच्छे से भून लेंगे। देख सकते हैं हमने इसको अच्छे से भून लिया है प्याज को। तो प्याज को हमने बारीक काटा है, आप चाहें तो प्याज को मिक्सी जार में पीस के भी ऐड कर सकते हैं। तो देख सकते हैं दो मिनट हमें इसको भूनना है प्याज को इसी तरह से। प्याज को हमें तब तक भूनना है जब तक कि प्याज अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए और इसका कलर जो है गोल्डन कलर ना हो जाए। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसका कलर भी चेंज हो गया है पहले से ज़्यादा। प्याज अच्छे से हमारी भून के रेडी हो गई है फ्रेंड्स, देख सकते हैं आप लोग। दो तीन मिनट और इसको हमें भूनना है फ्रेंड्स। तो देख सकते हैं बीच बीच में इसको हम चलाते भी रहेंगे ताकि जो प्याज है जले नहीं। अब इसमें हम अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे। आप चाहें तो इसको पेस्ट भी बना करके ऐड कर सकते हैं या चाहें तो इसको कूट के भी ऐड कर सकते हैं। अब इसमें हम कटे हुए टमाटर ऐड कर देंगे और अच्छे से टमाटर को हम फ्राई कर लेंगे। अब क्या करेंगे कि थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे ताकि जो टमाटर है अच्छे से गल जाए और जो टमाटर है थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। तो देख सकते हैं हमने इसमें थोड़ा सा नमक डाल करके इसको अच्छे से भून लिया है। दो से तीन मिनट इसको हम भून लेंगे अच्छे से। थोड़ी सी हमने लहसुन की कलियाँ ऐसे ही डाल दिया ताकि थोड़ा सा अच्छा लगता है देखने में सब्जी। अब क्या करेंगे कि इसको पलटी की मदद से दबा दबा के अच्छे से मैश कर लेंगे टमाटर को। तो आप चाहें तो टमाटर को पीस के भी ऐड कर सकते हैं, अगर आपको अच्छा लगता है इस तरह से बनाना तो उसी तरह से भी बना सकते हैं। तो बीच बीच में इसको हम चलाते भी रहेंगे ताकि जले नहीं, देख सकते हैं। अब क्या करेंगे कि हमने जो मसाले रखे थे ना उसको ऐड कर देंगे। तो हमने यहाँ पे सब्जी मसाला लिया है, थोड़े से हमने छोले मसाले भी लिए हैं। तो फ्रेंड्स अब हमें मसालों को अच्छे से पकाना है। देख सकते हैं मैंने इसको अच्छे से पकाया है। जो हमारी ग्रेवी है अच्छे से भून के रेडी हो चुकी है, आप लोग देख सकते हैं।
तो क्या करें कि मसाले जब जलने लगे तो थोड़ा सा इस पर पानी डाल दीजिएगा ताकि मसाले जो अच्छे से पक जाए। तो हमारे मसाले अच्छे से पक गए हैं फ्रेंड्स। तो अब हम क्या करेंगे कि जो हमने मशरूम को उबाल के रखा था ना, उसको इसमें ऐड कर देंगे फ्रेंड्स। तो हमने इसमें मशरूम को ऐड कर दिया है, आप लोग देख सकते हैं। तो उबालने से ये होता है ना कि जो मशरूम की जो गंदगी होती है वो निकल जाती है, तो इसीलिए हमने उसको उबाला था, देख सकते हैं। अब क्या करेंगे फ्रेंड्स कि जो हमने मटर को छील के रखा है ना, उसको भी इसमें ऐड कर देते हैं ताकि जो मटर है थोड़ा अच्छे से भून जाए और सॉफ्ट हो जाए। तो देख सकते हैं मैं इसको दो से तीन मिनट ऐसे ही हम भुनेंगे। तो आप चाहें तो इसको ढक भी सकते हैं, क्योंकि ढकने से ये होता है ना कि जो मटर रहता है अच्छे से गल जाता है। देख सकते हैं मसाले हमारे अच्छे से भुन गए हैं, साइड साइड से पकड़ने लगे हैं। तो पलटे की मदद से आप चला चला कर अच्छे से भून लीजिएगा और थोड़ा सा पानी डाल करके आप मसाले को पका लीजिएगा। तो फ्रेंड्स पानी डालने से ये होता है ना कि जो मसाले हमारे होते हैं जलते नहीं हैं। तो देख सकते हैं हमने इसमें थोड़ा सा पानी डाला था। अब हमारे मसाले एकदम से भून के रेडी हो चुके हैं, आप लोग देख सकते हैं। दो तीन मिनट इसको और हम फ्राई करेंगे ऐसे ही, और आँच हम धीमी कर देंगे। धीमी आंच पे इसको हमें पकाना है। तो देख सकते हैं हमारे मसाले अच्छे से पक के रेडी हो चुके हैं, आप लोग देख सकते हो। तो बीच बीच में इसको हम चलाते भी रहेंगे। जो हमने मशरूम ऐड किया था ना, वो भी अच्छे से पक गया है और अच्छे से वो भी फ्राई हो गया है, देख सकते हैं आप। तो अब इसमें थोड़ा सा हमने धनिया पत्ता ऐड कर दिया है ताकि इससे थोड़ा सा इसका टेस्ट अच्छा आता है।
सकते हैं कि हमारे मसाले एकदम से भून के रेडी हो चुके हैं। तो अब क्या करेंगे कि हम इसमें अब पानी ऐड करेंगे। तो एक गिलास के करीब हमने इसमें पानी ऐड किया है। तो आप अपने हिसाब से पानी ऐड कर लीजिएगा, जितना आप सब्जी में पानी रखना चाहते हैं उसके हिसाब से। तो हमने एक से डेढ़ गिलास के करीब इसमें पानी ऐड किया है, क्योंकि हमें जूस वाली सब्ज़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। तो अब क्या करेंगे फ्रेंड्स कि अब इसको ढक करके हम दो से तीन मिनट पका लेंगे। तो हमने इस पर ढक्कन लगा लिया है, आप लोग देख सकते हैं। तो दस मिनट हो गया है। तो अब इसको ढक्कन हटा करके देखते हैं कि सब्ज़ी हमारी कैसी बनी है। तो देख सकते हैं एकदम से जो मटर है वो भी अच्छे से गल गया है और साथ ही साथ जो हमने मशरूम डाला था वो भी अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, आप लोग देख सकते हैं फ्रेंड। तो दो तीन मिनट इसको और हम कुक करेंगे ऐसे ही गैस पे। तो ऐसे ही छोड़ देते हैं इसको उबलने के लिए दो तीन से तीन मिनट, ताकि जो इसका एक्स्ट्रा पानी है अच्छे से जल जाए और सब्ज़ी हमारी थोड़ी सी गाढ़ी हो जाए। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स हमारी सब्ज़ी एकदम से बन के रेडी हो गई है। तो चलिए अब एक प्लेट में आप लोग को निकाल के दिखाते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स हमारी सब्ज़ी का कलर कितना अच्छा है, बहुत ही अच्छा है, एकदम से रेस्टोरेंट स्टाइल में है, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यमी दिख रही है। तो खाने में तो एकदम से मज़ा ही आ जाएगा। तो इसको आप रोटी के साथ, चावल के साथ, पराठे के साथ इंजॉय कर सकते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स हमने इसको कितना ईजिली बनाया, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा, बहुत ही झटपट हमने इसको बना करके रेडी कर लिया, देख सकते हैं। तो इस सब्ज़ी को आप ज़रूर ट्राई करिएगा और अगर रेसिपी पसंद है तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स हमने इस सब्ज़ी को कितना जल्दी बनाया, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा इसको बनाने में। फ्रेंड्स मैं इसको सर्व करके दिखाती हूँ आप लोगों को कि हमारी सब्ज़ी का कलर कितना अच्छा है, कितना टेस्टी बना है, बहुत ही यमी बना है। तो अगर रेसिपी पसंद है तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर दीजिएगा। थैंक यू सो मच मेरी वीडियो देखने के लिए।